हेलो दोस्तों, ICICI Bank के बारे में बात करेंगे। क्वार्टर फोर के नतीजे आने वाले हैं। इस वीडियो में हम प्रीव्यू करेंगे जो रिजल्ट्स हैं उससे पहले कौन से इंपॉर्टेंट नंबर्स को, बिजनेस से रिलेटेड जो नंबर्स हैं उनको ध्यान में रखना है, उसके बारे में बात करेंगे। ICICI Bank dividend भी डिक्लेयर करने वाली है, तो सब कुछ दोस्तों डिटेल में डिस्कस करेंगे। लेकिन सबसे पहले हम share price के बारे में आपको बता दें तो share price अभी अप्रैल 20 को 756.7 में ये बंद हुआ है और अगर आप देखेंगे तो ये टोटल 30% का रिटर्न है अगर आप एक साल के अगर आप रिजल्ट को कंपेयर कर रहे हैं ICICI Bank का। अब हम यहाँ पर 23 अप्रैल की तरफ जाएँगे और उस दिन क्वार्टर फोर के फाइनल रिजल्ट्स आने वाले हैं ICICI Bank के, और साथ-साथ dividend भी ICICI Bank डिक्लेयर करने वाला है। तो इसको इन्वेस्टर्स को बिल्कुल नोट करके रखना है। अगर मैं जस्ट कॉन्टेक्स्ट दूं तो पिछले साल मतलब जो था दो रुपए का dividend ICICI Bank ने डिक्लेयर किया हुआ था। एक्स डेट जो थी वो थी जुलाई उनतीस दो हज़ार इक्कीस की ये डेट थी। अब इंपॉर्टेंट बैंक के नंबर्स और इनको बिल्कुल ध्यान में रखना है ताकि आप कंपेयर कर सके ICICI Bank to ICICI Bank भी, और इनफैक्ट बहुत सारी दूसरी बैंक्स के रिजल्ट्स आने वाले हैं, पीएसयूज बैंक है, अलग-अलग प्राइवेट बैंक्स हैं, तो उनके साथ भी आप कंपेयर कर सकते हैं। तो सबसे पहला जो नंबर है वो है डिपॉजिट्स का। तो क्या बैंक के पास डिपॉजिट्स आ रहे हैं, तो उसके लिए इंपॉर्टेंट है करंट अकाउंट और सेविंग अकाउंट को देखना। तो दिसंबर में अगर आप देखेंगे तो ये लगभग 4.8 लाख करोड़ का है, मतलब 4806 बिलियन। मैं मैं, मैं सुविधा के लिए मैं इसको कन्वर्ट कर दे रहा हूं, 4.8 लाख करोड़ का है, जो कि ईयर ऑन ईयर 21.6% ग्रो हुआ है। और सिमिलरली अगर आप देखेंगे परसेंटेज शेयर जो है ये 47% है, तो ये एक इंपॉर्टेंट नंबर है। टर्म डिपॉजिट्स अगर आप देखेंगे तो ये 5.3 लाख करोड़ का है, तो ओवरऑल 10.1 लाख करोड़ का आप डिपॉजिट्स के नंबर देख सकते हैं। फिर डिपॉजिट्स तो आ रहे हैं ICICI Bank के पास, उनके पास क्या लोन्स, मतलब क्या वो लोन दे पा रहे हैं, तो लोन में ग्रोथ है। तो सबसे पहले रिटेल लोन, रिटेल लोन मतलब जैसे समझ लीजिए आपको हमको अगर लोन चाहिए, चाहे वो पर्सनल लोन हो या फिर या फिर ऑटो लोन हो, कार के लिए जो लोन होती है, या लोन अगेंस्ट सिक्योरिटीज, अलग-अलग टाइप की जो लोन होती है, तो उस लोन में आप देखेंगे तो ईयर ऑन ईयर 18.6% का ग्रोथ हुआ है। और अभी बैंक ने अपने आप को थोड़ा पाइवट किया है, चेंज किया है और रिटेल लोन की तरफ फोकस है, 61.3% है, जो कि पहले अगर मैं कहूँ 5 साल पहले शायद ऐसा नहीं था। उस समय में कॉर्पोरेट लोन्स जो थी वो बहुत ज़्यादा थी, लेकिन अभी रिटेल में उनका फोकस है, लगभग 5 लाख करोड़ के आसपास में रिटेल लोन है। उसके बाद कॉर्पोरेट लोन्स भी हैं और वहाँ पर भी उनका यहाँ पर 12.5% का ग्रोथ देखने को मिल रहा है। बिजनेस बैंकिंग में भी ग्रोथ देखने को मिल रहा है। तो ओवरऑल एडवांसेस आप देखेंगे तो टोटल 8.1 लाख करोड़ का है। तो ये टोटल 16.4% ईयर ऑन ईयर ग्रोथ था। अब देखने को रहेगा कि अब किस हिसाब से ग्रो कर रहा है या नहीं लोन का पोर्टफोलियो।
अगला नंबर है एनपीए ट्रेंड्स, और ये एक बहुत बड़ा रीजन है कि ICICI Bank ने जो share price है अच्छा खासा एक मोमेंटम में रहा है एटलीस्ट पिछले दो तीन साल से। इनफैक्ट आप दो हज़ार सोलह सत्रह उस समय में देखेंगे तो बैंक बहुत अच्छी सिचुएशन में नहीं थी, एनपीएस बहुत ज़्यादा थे, लेकिन अब एनपीए हम देख रहे हैं ग्रेजुअली कम हो रहे हैं। आप देखिए जैसे दिसंबर 2020 में, खैर ये प्रो, प्रोफॉर्मा डेटा है, तो मैं यहाँ पर सितंबर 2021 को देखूँ तो 4.8 परसेंट से 4.13 परसेंट हो गया। सिमिलरली नेट एनपीए 0.85 परसेंट हो गया। तो एक टाइम में ये सब नंबर्स बहुत ही ज़्यादा थे जो कि अब कम हो रहे हैं, और कम हो रहे हैं तो मार्केट भी इसको रिकॉग्नाइज कर रहा है। तो ये जितने भी बैंकिंग टर्म्स हैं जैसे एनपीए है, कासा रेशियो है, तो इन सबको समझना बहुत ज़रूरी है। तो इसके लिए मैंने एक सेपरेट मैंने एक क्लास ली हुई है, उसको फिनग्रेड एकेडमी में आप फ्री में इस क्लास को भी आप एक्सप्लोर कर सकते हैं। मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दी हुई है, वहां पर पूरे 10 चैप्टर्स है, उसमें से एक चैप्टर स्पेशली बैंकिंग स्टॉक्स के लिए है, तो वहां पर भी आपको मदद मिल जाएगी। बिल्कुल फ्री में वो क्लास है, आप एक्सप्लोर कर सकते हैं। अगला नंबर है प्रॉफिट एंड लॉस का नंबर। प्रॉफिट एंड लॉस में आप देख सकते हैं profit after tax F Y twenty one अट्ठारह हजार तीन सौ करोड़ का था, अब आएगा एफ वाई ट्वेंटी टू, कितना प्रॉफिट हो रहा है हमको पता चलेगा। अगर आप 9 महीने का प्रॉफिट देखें तो 17,300 करोड़ का ऑलरेडी प्रॉफिट्स आ चुके हैं, जो कि लगभग क्वार्टर टू क्वार्टर 19% का ग्रोथ है। तो ये ग्रोथ इनफैक्ट हो रहा है, एक अच्छा खासा ग्रोथ हो रहा है। तो अब पता चलेगा कि ये 17.3 लाख करोड़ से अभी, सॉरी 17,300 करोड़ से अभी कितना प्रॉफिट अभी बढ़ रहा है या कम हो रहा है। ओवरऑल पिछले फाइनेंशियल ईयर में अट्ठारह हजार तीन सौ चौरासी करोड़ का जो था प्रॉफिट्स के नंबर थे। दोस्तों ये सब नंबर्स हैं, शायद आप कहीं कंफ्यूज भी हो जा रहे होंगे, लेकिन नंबर्स को समझना बहुत जरूरी है। अगर आपके पास एक शेयर भी है 700, 750 किसी भी भाव में आपने लिया होगा, या आपके पास 1000 शेयर भी है, आपको बिजनेस बिल्कुल समझना है। ऐसे फंडामेंटल इन्वेस्टर अगर बिजनेस हम समझ रहे हैं तो रिटर्न्स अपने आप आ जाएंगे। इसीलिए बिजनेस समझना जरूरी है। अगर बिजनेस नहीं समझ पा रहे हैं और बिजनेस खराब बिजनेस हम लोग खरीद ले रहे हैं तो वहां पर लॉसेस होने की भी संभावना होती है। और इन नंबर से पता चल रहा है कि कंपनी या मैं कहूँ बैंक जो है एक अच्छा एक तरीके से पॉजिटिव ट्रेंड की तरफ आ रही है, खासकर जो ICICI Bank की हम बात कर रहे हैं। अगला नंबर है मार्जिन्स, नेट इंटरेस्ट मार्जिन्स, इन सब के बारे में मैंने डिस्कस किया हुआ है। तो नेट इंटरेस्ट जो मार्जिन है अभी फिलहाल क्वार्टर थ्री में 3.96% का है, और अभी हमने देखा होगा एचडीएफसी बैंक के रिजल्ट्स आए तो उनका मार्जिन कम हुआ है, और मार्जिन कम होने का एक अगर हम देखेंगे तो बहुत बड़ा एक तरीके से share price पर एक प्रेशर आया हुआ है। खैर मर्जर तो एक इशू था ही, लेकिन मार्जिन उनके कम हो रहे थे। जैसे एच बैंक की बात कर रहा हूँ 4.4, 4.5 से अब 4 परसेंट तक आ गए हैं। और ICICI Bank की आप देख सकते हैं एफ वाई ट्वेंटी वन में मार्जिन 3.69 परसेंट थे, क्वार्टर टू में 4 परसेंट हो गए, अभी थोड़ा सा कम हुए हैं 3.96 परसेंट। तो मार्जिन अभी किस हिसाब से बढ़ रहे हैं या कम हो रहे हैं, नेट इंटरेस्ट मार्जिन, ये बिल्कुल देखने का रहेगा। तो ये छोटा सा वीडियो था जहां पर हमने इंपॉर्टेंट नंबर्स पर फोकस किया, इंपॉर्टेंट नंबर्स के बारे में डिस्कशन किया। मुझे उम्मीद है आपको वैल्यू मिली होगी। बाकी 23 तारीख को हम लोग देखते हैं कि किस हिसाब से रिजल्ट्स आ रहे हैं। मैं आपके पास इंफॉर्मेशन लेकर आऊँगा आपके चैनल early financial AZadi में। Thank you very much दोस्तों, धन्यवाद।